गुड मॉर्निंग स्टूडेंट तो आज हम कक्षा दसवीं के हिंदी विषय की आठ नंबर की कविता गज़ल यह देखेंगे। यह कविता मानिक वर्मा जी ने लिखी है और ये जो मानिक वर्मा जी है, यह हास्य व्यंगात्मक कवि है। इनकी इन्होंने जो भी लेखन किया है वह वह कैसा है? हास्य व्यंगात्मक है। इसलिए हास्य व्यंग के सशक्त हस्ताक्षर मानिक वर्मा जी वाचक परंपरा में उनका प्रमुख स्थान रखा जाता है। इनके, इन्होंने जो भी लेखन किया है, वह उसका व्यंग कैसा होता है? बड़ा ही धारदार होता है। मतलब वाचकों के या समझने वालों के मन को उस, मन पर उसका क्या हो जाता है? बहुत प्रभाव पड़ता है और इनकी गज़लें बहुत ही प्रेरणादायी होती है। मतलब लोगों को उससे क्या मिलती है? स्फूर्ति मिलती है, नई प्रेरणा मिलती है। इनकी प्रमुख कृतियाँ हैं गज़ल मेरी इबादत है, आखिरी पत्ता यह गज़ल संग्रह, आदमी और बिजली का खंबा, महाभारत अभी जारी है, मुल्क के मालिकों का जवाब दो आदि इनकी प्रमुख रचनाएं है। प्रस्तुत गज़ल के अधिकांश शेरों में, अधिकांश शेरों में मतलब ये जो यहाँ पर बहुत तरीके से माणिक वर्मा जी ने इस कविता में या इस गज़ल में जो शेर दिए हैं, मतलब ये जो विभिन्न प्रकार के शेर उन्होंने यहाँ पर लिखे हैं, उस शेरों के या शेरो शायरी में उन्होंने क्या किया है कि हम सबको हमेशा जीवन में किसी भी बात का विचार न करते हुए, अच्छे फल का विचार न करते हुए हमेशा निरंतर चलते रहने की और अच्छे कर्म करने की या उस अच्छे कर्म करने की कोशिश हमेशा कर कर क्या करना चाहिए, जीवन में आगे बढ़ना चाहिए। और किस प्रकार आगे बढ़ना चाहिए इस बात का संदेश वह इस गज़ल के माध्यम से देना चाहते हैं। और माणिक वर्मा जी कहते हैं कि हमें हमेशा अपने रंग रूप से सुंदर नहीं दिखना चाहिए। हमें किस प्रकार सुंदर दिखना चाहिए? हमारे अच्छे कर्मों से हमारी सुंदरता हम लोगों के सामने पेश कर सकते हैं। तो इस कविता में कवि माणिक वर्मा कहते हैं, आपसे किसने कहा स्वर्णिम शिखर बनकर दिखो, शौक दिखने का है तो फिर नींव के अंदर दिखो। आपसे किसने कहा स्वर्णिम, स्वर्णिम मतलब सोने के जैसा, स्वर्णिम शिखर मतलब सफलता की ऊंचाई पर, स्वर्णिम शिखर पर पहुंचना मतलब सफलता की ऊंचाई पर। कवि कहते हैं कि आपसे किसने कहा है कि आप सफलता की ऊंचाई पर या उसके शिखर पर जाकर देखो, और शौक दिखने का है तो फिर नींव के अंदर दिखो। शौक, अगर तुम्हें सफलता कि सफलता की ऊंचाई तक पहुंचना है तो या उसका शौक है तुम्हें तो तुम्हें क्या करना चाहिए? खुद अपने अंदर झांक कर देखना चाहिए कि हम किस प्रकार का कार्य कर रहे हैं, हम लोगों के साथ किस प्रकार का बर्ताव कर रहे हैं, उसी पर हमारा कर्म क्या हो जाता है, निर्भर हो जाता है। चल पड़ी तो गर्द बनकर आसमानों पर लिखो, और अगर बैठो कहीं तो मिल का पत्थर दिखो। चल पड़ी तो गर्द बनकर आसमानों पर लिखो, चल पड़ी तो गर्द बनकर। मतलब कवि यहाँ पर कहते हैं कि कवि माणिक वर्मा कहते हैं, चल पड़ी तो गर्द बनकर आसमानों पर लिखो, और अगर बैठो कहीं तो मिल का पत्थर दिखो। मतलब कवि यहाँ पर कहते हैं, हर एक को अपनी पहचान बनाने बनाने की अपनी क्या हो जाती है, अपनी पसंद हो जाती है। मिल का पत्थर दिखो मतलब हर किसी को अपने जीवन में सफलता पाने के पाने का शौक होता है और समाज में भी उन्हीं लोगों की पहचान बनती है जो सफलता की कदम चूमते हैं या सफलता की ऊंचाई पर होते हैं, लोह समाज में उस उनकी ही पहचान होती है। और इसलिए कवि कहते हैं कि जैसे हवा में तूफान उड़ते हैं, मिट्टी धूल बनकर आसमान में छा जाती है, जो सबके नज़र आ सबको नज़र आता है, उसी प्रकार तूफान भारी ज़िंदगी में या हमारी पूरी ज़िंदगी में तुम्हें ऊपर और ऊपर उठना होगा। मतलब उस धूल की तरह, उस मील के पत्थर की तरह हमें क्या होना चाहिए, हाँ, हमें ताकतवर होना चाहिए या मील की पत्थर की तरह हमें कैसा होना चाहिए, मजबूत होना चाहिए। और मजबूत होने पर और अगर बैठो कहीं तो मील का पत्थर दिखो। अगर हमें किस प्रकार मजबूत होना चाहिए, मील के पत्थर मतलब कारखाने के जो पत्थर होते हैं, उन पत्थरों जिससे क्या बनाई जाती है, उसकी दीवारें बनाई जाती है, तो उस दीवारों के पत्थरों की तरह हमें किस प्रकार क्या होना चाहिए, मजबूत होना चाहिए। सिर्फ देखने के लिए दिखना कोई दिखना नहीं, आदमी हो तुम अगर तो आदमी बनकर दिखो। सिर्फ दिखने के लिए दिखना कोई दिखना नहीं है। मतलब कवि कहते हैं कि हम सिर्फ शरीर से सुंदर नहीं होने चाहिए, हम सिर्फ शरीर या रंग रूप से सुंदर हमें नहीं होना चाहिए। अगर हमें सुंदर दिखना है तो हमें क्या करना चाहिए, आदमी बनकर, मनुष्य बनकर हमें जीना जीना है तो हमें क्या करना चाहिए, पहले मनुष्यता दिखानी चाहिए। आदमी बनकर दिखाओ, दिखो मतलब आदमी बनकर दिखो मतलब सबसे पहले तुम अपने बर्ताव से।
तुम अपने बर्ताव से क्या आ, क्या पेश करो? मनुष्यता पेश करो मतलब एक दूसरे के साथ अच्छा बर्ताव करो। तुम्हारा अच्छा कर्म तुम लोगों के लोगों के लिए तुम हमेशा अच्छा कर्म करते रहो उसी से तुम्हारी सुंदरता दिखेगी। इसलिए सुंदरता दिखाने के लिए रंग रूप की या शरीर की कोई ज़रूरत नहीं होती उसके लिए अच्छे कर्मों की ज़रूरत होती है। Thank you.